राजनीति में आरोप लगाना आसान होता है, लेकिन किसी आरोप के ऊपर फैसला लेने की बारी आती है तो किसी पार्टी की असलियत सामने आ जाती है। कुछ ऐसी ही स्थिति महाराष्ट्र में शिवसेना, कांग्रेस और एन सी पी की सरकार की। इन्हें आरोप लगाने में तो मजा आता है, लेकिन अपनी पार्टी के आरोपियों को बचाने में भी उतना ही मजा आता है। देखा जाए तो महाराष्ट्र की राजनीति के हालात देखने के बाद कहा जा सकता है कि उद्धव ठाकरे, शरद पवार और सोनिया गांधी को शर्म आती ही नहीं है। दरअसल कर्नाटक में कांग्रेस ने एक मंत्री के ऊपर आरोप लगने के बाद उसके इस्तीफे की मांग की। कर्नाटक में भाजपा सरकार के मंत्री KS Eswharappa के ऊपर कमीशन लेने का आरोप लगाया गया था। यही नहीं, जिस व्यक्ति ने आरोप लगाया उसकी मौत हो गई, जिसे सुसाइड माना जा रहा है। इस आरोप के बाद कांग्रेस ने हंगामा खड़ा कर दिया। दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के आवास के सामने भी प्रदर्शन किया गया और राज्यपाल को चिट्ठी भी लिखी गई। हालांकि इसका प्रभाव उतना नहीं पड़ना था, क्योंकि भाजपा ने आरोप लगते ही मंथन शुरू कर दिया था और दो दिन के भीतर ही ईश्वरप्पा ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। अब बात करते हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में शिवसेना, कांग्रेस, एन सी पी की सरकार है। अभी महाराष्ट्र के कई मंत्री के ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, लेकिन एक मंत्री ऐसे भी हैं जो एक महीना से ज्यादा समय से जेल के भीतर हैं, लेकिन उद्धव ठाकरे, शरद पवार और सोनिया गांधी को दिखाई नहीं दे रहा। शरद पवार की पार्टी के मंत्री Nawab Malik के ऊपर गंभीर आरोप लगे हैं। ई डी ने उनके कई ठिकानों पर छापेमारी की है, करोड़ों की संपत्ति सील की गई है। यहां तक कि Nawab Malik के ऊपर दाऊद गैंग के साथ साठगांठ के भी आरोप हैं। कोर्ट ने उन्हें ई डी की हिरासत में भेज रखा है। उनकी जमानत की याचिकाएं खारिज की जा रही है, लेकिन जेल में रहने के बावजूद उन्हें मंत्री पद से हटाया नहीं जा रहा, क्योंकि शरद पवार को मुस्लिमों का वोट लेना है और सोनिया गांधी की कांग्रेस इसका विरोध नहीं कर सकती, क्योंकि कांग्रेस की राजनीति भी तुष्टीकरण पर चलती है। Nawab Malik से मंत्रालय का काम छीन लिया गया है, लेकिन उनका मंत्री का पद बना रहेगा। अब फर्क तो साफ दिखाई दे रहा है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की सरकार वाले राज्य में एक मंत्री के ऊपर आरोप लगता है और उसके बाद दो दिन के भीतर ही उस मंत्री से इस्तीफा ले लिया जाता है, जबकि उससे भी गंभीर आरोप में जेल में पड़े एक नेता को बचाने के लिए पूरा विपक्ष एकजुट होकर उसे मंत्री बनाए रखने की पैरवी कर रहा है। शरद पवार की पार्टी के नेता हैं, लेकिन उद्धव ठाकरे और सोनिया गांधी भी उनका साथ दे रहे हैं। ये लोग केवल एक ही राग अलापते रहते हैं कि बदले की राजनीति के कारण Nawab Malik जेल के भीतर है। ऐसा ही बयान तो ईश्वरप्पा के लिए भाजपा की ओर से भी आ सकता था, लेकिन नहीं आया। भाजपा ने तत्काल फैसला लिया और ईश्वरप्पा को मंत्री पद से इस्तीफा दिला दिया। लेकिन उद्धव पवार और सोनिया गांधी की हिम्मत ऐसा करने की नहीं है। यही तो फर्क है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। हमसे जुड़े रहने के लिए अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में देते रहें। हमें आपके सुझाव का इंतजार रहेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।